आप ना पहले का ऐसा कोई कानू ना बाद में ऐसा कोई कानू ये है धीम राव मेटकर इस पर बहुत बढ़ी बहुत चली थी अनुशेत्तेरा को लेके आप सोच सकते हैं कि कितनी बैतरी नग से संभीधान लिखा गिया है संभीधान के बारे में एक सायर में क्या कहा कि तुम्हारी हर्तकलीफों का मैं एक मुकमल जवाद हूँ कभी वक्त मिले तो मुझे पढ़ना मैं भास्त का संभीधान सेलूट करते हैं उन संभीधान बनाने वालों को जिन्होंने इतना मजबूर किया और याद रखिए ये जो नेता है ना जो संसल में बैचे रहते हैं बेच दिये रहते हैं आपको ये जो संभीधान है ये उन्हें रोख के रखा है तो बेच नहीं सकते हो अगर आप कि जो संभीधान बनाने वाले थे वो इमान दावते हैं वरना इन लोख को अभी दे दिया जाता है तो बेच ठाखा जाते हैं तो ये उन्हें रोख के रखता है अब उच्छे तेरा आप याद रखिए कि ये आपकी करन है कम जब आप दूसरे को तकलीत देने लगते हैं त अब दूसरे कर दो ऊब आपकी कर दोसा है्